तो हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने वीवो के मोबाइल में अपना जो fingerprint animation होता है तो वो उसको आप कैसे यहाँ पर चेंज कर सकते हो, वही मैं आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों fingerprint को चेंज करने के लिए सिंपली से आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको मैं शुरू से बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है। जैसे आप सेटिंग में जाओगे तो यहाँ पर दोस्तों अभी आपके पास ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डायनेमिक इफेक्ट्स का। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर fingerprint icon animation का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ढेर सारे fingerprint animation मिल जाते हैं। तो इनमें से कोई भी आपको सिलेक्ट कर लें तो वो आप यहाँ पर क्लिक करके उसे सिलेक्ट करके यहाँ पर नीचे अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो आपका fingerprint animation है वो वही हो जाएगा जो आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे। तो इस तरह से आप अपने वीवो के मोबाइल में fingerprint animation को एडिट कर सकते हो। तो thanks for watching this video guys.